मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की UCC बिल को लाने की घोषणा के बाद अब इस मुद्दे को लेकर सरगर्मियाँ तेज हो गई हैं और UCC जो है अगले विधानसभा सत्र में पेश किया जाएगा। इसको लेकर हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं उत्तराखंड के संसदीय कार्यमंत्री प्रेमचंद अग्रवाल जी, उनसे बात करते हैं। सर, UCC कब ला रहे हैं, क्योंकि पाँच तारीख से विधानसभा सत्र शुरू हो रहा है और मुख्यमंत्री की घोषणा के बाद अब तेजी पकड़ ली है, विपक्ष भी आरोप लगा रहा है, तो क्या तैयारी है?
देखिए, पाँच फरवरी से आठ फरवरी तक विधानसभा का हमने सत्र आहूत किया है।
हम्म,
और आप जानते हैं कि हमारे एक सिटिंग एमएलए मिस्टर शरबत अंसारी जी, उनका इसी बीच में देहावसान हुआ है, बसपा के थे।
हम्म, हम्म,
मैं अपनी सरकार की ओर से उनको श्रद्धा सुमन अर्पित कर रहा हूँ। उनको श्रद्धांजलि देने का काम पूरा सदन करेगा। तो पहले दिन तो जो परंपरा रही है तो उसको हम लोग स्थगित करेंगे सदन को, और नेक्स्ट डे छः से आठ के बीच में हम सारे काम करेंगे। लेकिन उससे पहले हम लोग कार्य मंत्रणा समिति की बैठक के साथ बैठते हैं, हम लोग निर्णय करते हैं, उसमें कार्यसूची निर्धारित होती है।
हम्म, हम्म,
तो वैसे तो पहले तो विषय वहाँ का है, लेकिन तो भी हम लोग कोशिश करेंगे, क्योंकि सरकार का प्रयास होगा कि हमारे सामने दो महत्वपूर्ण बिल हैं जो उसमें हम लोग टेबल करने वाले हैं।
हम्म,
आ, पहला है जो हमारी, बल्कि एक ही विषय है, दूसरा तो क्योंकि ऑलरेडी टेबल किया हुआ है उस पर सिर्फ चर्चा होनी है।
हम्म,
वो अध्यक्ष विधानसभा जो हमारे प्रवर समिति की रिपोर्ट है उसको वो उसमें प्रस्तुत करेंगी। मेन है UCC का, वो छः तारीख को हम टेबल करने का प्रयास करेंगे और ऐसी स्थिति में हम उम्मीद करेंगे उसके बाद आ, हम लोग उस पर व्यापक चर्चा करेंगे।
हम्म, हम्म।
तो ऐसा मान के चलें छः में हम लोग टेबल करें, सात में उस पर हम लोग व्यापक चर्चा करें और उसके बाद फिर सदन के उस परिस्थिति को देखते हुए ये कब तक पूरा होगा ये उस परिस्थिति पर निर्भर करेगा।
तो क्या UCC के साथ बजट पेश हो पाएगा या अगले सत्र पर बुलाना पड़ेगा?
नहीं नहीं नहीं, बजट सत्र अलग से लाएंगे, क्योंकि ये सिर्फ पाँच से आठ का विषय है। बजट सत्र थोड़ा आप जानते हैं थोड़ा लंबा भी रहता है, उसमें महामहिम राज्यपाल जी का अभिभाषण भी होता है, सारी चीज़ें होती हैं और उस पर अभी हम फैसला नहीं कर पाए हैं, वो हम आने वाले टाइम पे उस पर फैसला करेंगे, यानी कि सत्र दोबारा लाएंगे।
हम्म, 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 हम्म।
लेकिन इसमें मात्र जो है हमारा जो मैंने आप पहले भी कहा था कि ये सत्र भी कंटिन्यूएशन है।
तो ये विशेष सत्र है।
नहीं नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, कंटिन्यूएशन में सत्र है, क्योंकि जो हमने सत्र इससे पहले लाया था उसको सत्रावसान नहीं किया था।
अच्छा। हम्म, जी।
तो मानिए कि फिर ये भी सत्रावसान नहीं करने के बाद ही कंटिन्यूएशन में है, क्योंकि हमें क्षैतिज आरक्षण का जो विषय था वो इसमें लाना ही लाना है।
हम्म, हम्म।
इसी बीच में UCC की रिपोर्ट आ रही तो लानी लानी है। तो ऐसे में मान के चलिए कि इस सत्र में ये दोनों विषय इसमें लगभग व्यापक चर्चा के बाद इसे फिर हमारी कोशिश होगी इसमें पारित करें और व्यापक चर्चा हम इस पर करें।
UCC अब राष्ट्र मुद्दा है और इसको लेकर राष्ट्र में जो दूसरी विपक्ष की पार्टियां हैं वो भी आरोप लगा रही हैं भाजपा सरकार पर कि UCC जो है वो कोड नहीं कोर्ट है। हरीश रावत जी ने भी कहा कि अलग-अलग राज्य हैं, अब उत्तराखंड आ रहा है, फिर असम लाएगी, फिर गुजरात लेके आएगी, इसमें ट्राइबल्स को भी अलग करने का प्रावधान है। तो UCC का जो उत्तराखंड में जिस तरह से बिल आ रहा है वो अपने आप में एक मॉडल होगा और उसी को आगे लिया जाएगा। तो किस तरह से देख रहे हैं एसपी एस टी हसन जो मुरादाबाद से सांसद हैं समाजवादी पार्टी के, उन्होंने कहा हम तो कुरान को मानते हैं और शरीयत को मानते हैं, उसके खिलाफ होगा तो हम नहीं मानेंगे UCC को। तो कैसे देखते
देखिए, एस टी हसन साहब क्या कर रहे हैं, हरीश राव जी क्या कर रहे हैं, उनका अपना नजरिया है और वो लोग सिर्फ राजनीतिक चश्मे से देखते हैं।
हैं?
उनको सिर्फ और सिर्फ एक धर्म की राजनीति करनी होती है। भारतीय जनता पार्टी एकमात्र ऐसी पार्टी है जो व्यापक हित में काम करती है। उनके लिए सभी धर्म समान है और इसका नाम भी समान नागरिक आचार संहिता है, यानी कि आप समझिए हम सभी को समान दृष्टि से देखते हैं।
हम्म, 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 हम्म,
और चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, ईसाई या अन्य कोई भी हो, हम सबको चाहते हैं वो हमारे यहाँ समान दृष्टि से उनके लिए कानून लागू हो, इसलिए ये UCC लाने का हम हम लोगों का प्रयास है।
हम्म,
अब आप समझिए जस्टिस देसाई की अध्यक्षता में जो एक हमारी आ, कमेटी बनी है, व्यापक चर्चा उन्होंने हर धर्म, हर जाति, हर वर्ग, हर राजनीतिक दल सभी से, सभी स्टेक होल्डर से की है।
हम्म,
व्यापक चर्चा करने के बाद फिर आप देखिए लगातार हमने उनके कार्यकाल को बढ़ाया भी है ताकि हम व्यापक और चर्चा कर सकें। ऐसा नहीं है कि हमने कहा करिए और तुरंत आप रिपोर्ट पेश करिए।
हम्म,
दो तीन बार हमने उनका कार्यकाल भी बढ़ाया। अभी भी हमें जब लगा कि अभी भी आवश्यकता है तो पंद्रह दिन का कार्यकाल बढ़ाया। यानी कि जिस भी स्थिति में वो व्यापक चर्चा करने के बाद जो ड्राफ्ट देंगे उसके बाद फिर हम अपने विधानसभा में इसलिए ला रहे हैं कि जिस भी दल के लोग, चाहे वो किसी दल के हों, चाहे किसी धर्म को प्रोत्साहित करते हो, मैं शब्द बोल रहा हूँ, किसी को भी प्रोत्साहित करता हूँ, क्योंकि कुछ लोगों की तो सिर्फ एक ही जाति वर्ग से उनका विशेष लगाव रहता है।
हम्म,
आप देखिए धारा 370 35 है, कल तक कहा था कि खून की नदियां बह बह जाएंगी, आज लागू हुआ है। मोदी जी का आप दृढ़ इच्छा शक्ति देखिए, राम मंदिर जिसके लिए ये लोग कहते थे कि साहब राम मंदिर, राम जो है काल्पनिक थे और भगवान श्री राम का मंदिर बना ना बनाने के लिए उन्होंने पूरी बड़ी बड़ी फौज जो है वकीलों की और सुप्रीम कोर्ट में खड़ी की, और उसके बाद भी सुप्रीम कोर्ट के आदेशानुसार यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय मोदी जी की उस इच्छा, जो दृढ़ इच्छा शक्ति, उसके बाद इसी 22 तारीख को भगवान श्री राम का भव्य दिव्य मंदिर बना और वहां पे प्राण प्रतिष्ठा हुई भगवान श्री राम की।
हम्म, हम्म,
आप देखिए जिस धर्म के को ये प्रोत्साहित करते हैं, तीन तलाक उन बहनों के साथ जाती हो रही, वो इनको नहीं दिख रहा था, वो भी खत्म करने का काम आदरणीय मोदी जी ने किया।
हम्म,
उसी प्रकार का हम फिर कह रहे हैं कि हमारा भारतीय जनता पार्टी एक ऐसी राष्ट्रीय पार्टी है, वो किसी जाति धर्म की बात नहीं करती, सभी को साथ लेके चलती है।
हम्म, हम्म,
तभी उन्होंने कहा समान नागरिक आचार संहिता सभी को हम साथ लेके चलेंगे, और उस पर हमने जहां इस कमेटी को बनाया, फिर हम व्यापक चर्चा के लिए इसमें जो हमारा बड़ा प्लेटफॉर्म है विधानसभा का, आइए ना, दीजिए अपने सुझाव, कोई और अच्छा आपके मन में भाव है, कोई अच्छा सुझाव दीजिए ना, हम व्यापक चर्चा कर ही तो रहे हैं ना, उसके बाद ही हम इसको जो है यहाँ से पास करने के बाद कानून की शक्ल में लाएंगे। लेकिन इस बीच में इस प्रकार के भावनाएं व्यक्त करना, तो एक वर्ग को उनको जबरदस्ती प्रोत्साहित करना, तो मुझे दर्शाता है कि चाहते हैं कि ये ना तो पास हो और ये माहौल खराब करें। मैं सभी से अपील कर रहा हूं, देखिए हम लोग सभी पार्टी के लोगों से मैं तो व्यक्तिगत रूप से आग्रह कर रहा हूं कि कम से कम अभी यहाँ उत्तराखंड का माहौल बहुत अच्छा खराब करने की कोशिश मत कीजिए। यहाँ हम बहुत अच्छा ड्राफ्ट ला रहे हैं, व्यापक चर्चा के बाद हम इसे लागू करेंगे। हम सभी का सम्मान करते हैं। हमारा उत्तराखंड क्या देश विभिन्न फूलों का एक गुलदस्ता है, उस खूबसूरती को बना के रखें। सभी का धर्म बनता है, उनका भी बनता है, हमारा भी बनता है। हम सरकार के रूप में सभी को कह रहे हैं कि बिल्कुल किसी को कुछ परेशान होने की आवश्यकता नहीं, डरने की आवश्यकता नहीं किसी धर्म को भी। हम सभी के लिए एक समान नागरिक आचार संहिता के इस कानून को भव्य तरीके से और व्यापक चर्चा के बाद लागू करेंगे।
कानून व्यवस्था को लेकर कितनी तैयारी है?
कानून व्यवस्था का कोई कारण ही नहीं है। आप जानिए ना, मैंने दो तीन उदाहरण दिए आपको। हमने तीन सौ सत्तर पैंतीस ए की बात कही, राम मंदिर की बात कही, तीन तलाक की बात कही। कहाँ कानून व्यवस्था खराब हुई? ये देश अब बहुत आगे बढ़ चुका है। जब ये जाति धर्म पे बांटते थे, आज उससे बहुत आगे ये देश बढ़ चुका है। और माननीय मोदी जी के कुशल नेतृत्व में ये देश अब विश्व के विकसित देशों में इसकी गिनती हो रही है। ऐसे में अब मोदी जी के इस शासनकाल में, धामी जी के शासनकाल में इस प्रकार की बातों का कहना अब मैं समझता हूँ नाजायज है।